जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित सिंह तोमर स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel by N learning classes में। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे चैनल पर लगातार ट्रिक से संबंधित वीडियोस आती रहती हैं, साथ ही इंग्लिश कोर्सेज भी आपको मिलेंगे, ऐसे आपको मिलेंगे और एप्लीकेशंस मिलेंगे। तो बहुत ही शानदार चैनल है, आप इसके साथ लगातार जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज की वीडियो में हम एक और धमाकेदार ट्रिक लेकर आए हैं, जिसमें हम बात करेंगे भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा व उनकी लंबाई। साथ ही जानेंगे कि भारत के कौन-कौन से पड़ोसी देश हैं, क्रम से याद करेंगे और एक ही ट्रिक में आपको सारे जो झंझट हैं, जो आप रटना पड़ता है बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, वो सब आपको कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं है। एक ट्रिक में आप सारा कुछ रट्टा मारने वाली जो आपकी विधि है आप उसको भूल जाएंगे। और ऐसे ही ट्रिक को अगर आप जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर बहुत सारी ट्रिक्स पड़ी हुई हैं और आगे भी ट्रिक्स मिलती रहेंगी, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो लगातार मिलती रहें। सबसे पहले हम मैप के ज़रिए जानते हैं, ये भारत का मैप है और हम इसके ज़रिए जानेंगे कि भारत के भारत से कौन-कौन से देश हैं जिनकी सीमाएं भारत से मिलती हैं। तो सबसे पहले अगर हम इधर से देखें तो पाकिस्तान हमको मिलेगा। जो, जो एरिया जो दिख रहा है ये यहाँ गुजरात से लेकर ये हमें जो कश्मीर तक का नज़ारा दिख रहा है वो पाकिस्तान है, पाकिस्तान की सीमा जो लगी हुई है और ये रेड क्लिप रेखा है। हम आगे विस्तार से चर्चा करेंगे। उसके बाद ये चीन, जो, जो चीन दिखाई दे रहा है आपको, ये चीन से लगा हुआ सटा हुआ एरिया है जिसमें आप लेह देखेंगे, उत्तराखंड देखेंगे, उत्तर प्रदेश का कुछ भाग देखेंगे और आप हिमाचल देखेंगे। उसके बाद ये नेपाल लगा हुआ है जो उत्तर प्रदेश, बिहार आपको यहाँ देखने को मिलेगा। भूटान आपको देखेगा यहाँ पर, पश्चिम बंगाल जो सीमा लगती है बांग्लादेश से लगती है, यहाँ पर आपको अरुणाचल प्रदेश मिलेगा जिसकी सीमा भूटान से लगती हुई आपको दिखाई देगी। उसके बाद म्यांमार मिलेगा आपको। तो हम मैप के ज़रिए भी देखेंगे और साथ ही हम कैसे देखेंगे, हम ट्रिक के ज़रिए भी देखेंगे। चलिए पहले ट्रिक के ज़रिए देखते हैं, ट्रिक ऐसी क्या है। तो ट्रिक को आप केवल दो, मतलब आप कहें तो वन टू थ्री फोर, चार वर्ड में ट्रिक ख़त्म हो जाएगी, एक लाइन भी नहीं है। ट्रिक है बचपन में एम बी ए किया। भैया बचपन में एम बी ए कर लिया है, इसका मतलब बहुत होशियार होगा, तभी तो बचपन में एम बी ए कर लिया है। तो ट्रिक आप देखिए, ब च प न एम बी ए। अब आप ये जो आपको पर्पल कलर में दिखाई दे रहा है, ये हमने इसलिए किया गया रिमार्क क्योंकि ये ट्रिक से संबंधित नहीं है, और जो ट्रिक से संबंधित है वो है बचपन एम बी ए। तो बचपन एम बी ए, तो बा से हुआ बांग्लादेश। अब हमें दो चीज़ याद करनी है कि सबसे ज़्यादा और सबसे कम। अब जब भी हम देखते हैं सबसे बड़ा, सबसे छोटा, सबसे लंबा, सबसे चौड़ा, ये सब चीज़ें देखते हैं। तो बांग्लादेश, भारत की सबसे अधिक सीमा जो लगती है वो बांग्लादेश से लगती है। तो कितने किलोमीटर है भैया? तो चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। तो सबसे अधिक सीमा अगर पूछ ली जाए तो किसकी है? तो बांग्लादेश की।
बांग्लादेश की। और सबसे कम किसकी है? अफगानिस्तान की। सबसे कम किसकी सीमा है? तो अफगानिस्तान की। तो बा से बांग्लादेश, चा से चीन, जिसकी चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर, और हमें ये किलोमीटर भी याद करना है सबसे अधिक का, चार हज़ार छियानवे, और बाकी सब छोड़ देंगे फिर भी चलेगा, लेकिन पहला और आखिरी हमें जरूर याद करना पड़ेगा। बा से बांग्लादेश, चा से चीन, पा से पाकिस्तान, ना से नेपाल, तो बचपन हो गया ये। और एम बी ए से हुआ माँ से म्यांमार, भा से भूटान और आ से अफगानिस्तान, सिर्फ 106 किलोमीटर। हमें दो आंकड़े याद करने हैं, बांग्लादेश वाला और अफगानिस्तान वाला। देखिए ट्रिक जो है ख़त्म भी हो गई और आपको याद भी हो गया होगा। बचपन में एम बी ए किया। अब हम रेखाएं अगर हम देखना चाहें तो ये रेखाएं दी हुई हैं। रेड क्लिफ रेखा बांग्लादेश में और पाकिस्तान में। आप जानते होंगे 1971 से पहले पाकिस्तान दो भागों में बटा हुआ था, पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान। जो पूर्वी पाकिस्तान था वो था बांग्लादेश, और बांग्ला और पाकिस्तान जो अभी का पाकिस्तान है उसे हम पश्चिमी पाकिस्तान कहते थे। तो ये जो रेड क्लिफ रेखा है वो तभी खींच ली गई थी आज़ादी के टाइम पर। और तो रेड क्लिफ को हम कैसे याद करेंगे, तो पाकिस्तान और भारत में अक्सर आप देखते रहते होंगे लड़ाइयाँ होती रहती हैं। कारगिल युद्ध हुई उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ पैंसठ का युद्ध हुआ, उन्नीस सौ इकहत्तर का युद्ध हुआ, तो खून बहुत बहता है। तो रेड क्लिफ, तो खून का रंग कैसा होता है? लाल। तो उससे हम कैसे याद करेंगे? रेड क्लिफ, ठीक है। तो रेड से हम याद करेंगे बांग्लादेश और चीन, माफ़ करिएगा बांग्लादेश और पाकिस्तान। और चीन को हम कैसे याद करेंगे? मैक मोहन, मोहन, मोहन चीन गया, किस लिए भैया? घूमने गया था चीन में, मानसरोवर झील तिब्बत में। तो हम ऐसे भी याद करते हैं। बाकी डूरंड रेखा को आपको याद करना है केवल। अफगानिस्तान में आप देख पा रहे होंगे इस समय जो आतंकी संगठन है उसने पाकिस्तान, वो अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया है। तो ये थी हमारी ट्रिप। बचपन में एमबीए किया, बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल और उसके बाद म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान। छोटी सी ट्रिक है, आपको ये याद कर लिया तो आप समझ लीजिए कि आपकी ट्रिक ख़त्म हो गई और आपने जो कुछ भी तीन चीज़ मैंने इसमें बताई है वो सब ख़त्म हो जाएंगी। सीमा रेखा और कितनी लगती है किलोमीटर में देख लेंगे, और यहाँ हम देख लेंगे कि कौन सी सीमा रेखा है। चलिए वीडियो होती है यहाँ पर ख़त्म, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहेंगी। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो ज़रूर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। जय हिंद।